Good morning, my dear students. How are you? I hope you all are fine. Now, welcome you once again in your science class. Dear students, as you know कि हमने कल की जो अपनी जूम क्लास थी उसमें हमने अपना लेसन नंबर वन रिवाइज किया था माई बॉडी ओके और उस उस वीडियो में हमने क्या हमने कल की वीडियो में अपना क्या रिवाइज किया था हमने क्या डिस्कशन की थी अबाउट द सेंस ऑर्गन्स है ना अबाउट वेरियस सेंस ऑर्गन्स हमने कल जूम क्लास पर डिस्कशन की थी। सो, आज हम उसी लेसन नंबर वन की अपनी बैक एक्सरसाइज को रिवाइज करेंगे। Okay so first of all fill in the blanks our dash is sensitive to different taste अब बात आती है जब भी टेस्ट की तो कौन सा बॉडी ऑर्गन है जो हमारी टेस्ट करने में हमें हेल्प करता है? टंग कौन सा बॉडी ऑर्गन है? टंग नेक्स्ट है loud sounds are unpleasant and harmful for loud sounds loud मतलब जो ज़्यादा बड़ी आवाज़ होती है वो अनप्लीजेंट अनप्लीजेंट मतलब हमें सुनने में अच्छी नहीं लगती और वो हार्मफुल होती है। किसके लिए हार्मफुल होती है? फॉर ईयर्स हमारे ईयर्स के लिए। Dash help us to feel smooth and rough surfaces कौन हमें फील करने में हेल्प करता है कि ये जो सरफेस है ये रफ है या सरफेस जो है वो स्मूथ है? तो कौन सी चीज़ है जो हमें ये बताने में हेल्प करती है कि ये वाला सरफेस रफ है, ये वाला सरफेस स्मूथ है? ये कौन बताता है हमें? Skin. Okay we should avoid reading in dash light हमें कैसी लाइट में रीडिंग नहीं करनी चाहिए? डिम लाइट में। We have dash sense organs हमारे कितने सेंस ऑर्गन्स हैं? फाइव कौन कौन से हैं वो? Eyes nose ear skin and tongue okay कौन कौन से हमारे सेंस ऑर्गन्स है बेटा? Eyes nose ears skin and tongue okay तो how many sense organs we have we have five sense organs next आते हैं फिर true false a body has many parts हमारी बॉडी में बहुत सारे पार्ट्स हैं। यस yes, ट्रू बहुत सारे पार्ट्स हैं। है ना? ये तो नहीं कि सिर्फ़ कुछ ही पार्ट्स हैं हमारी बॉडी में नहीं बहुत सारे हैं तो इसलिए ये ट्रू है। Sense organ help us to sense various things around us हमारे जो सेंस ऑर्गन्स हैं वो हमें सेंस करने में यानी कि पहचानने में हेल्प करते हैं जो चीज़ें हमारे आसपास होती हैं। यस yes, बिल्कुल राइट है तो ये ट्रू आएगा। We can find out whether the tea is hot or cold by smelling it अब टी रखी है अगर आपके सामने वो हॉट है या कोल्ड है वो गर्म है या ठंडी है क्या आप उसको सिर्फ़ स्मेल करके पता लगा सकते हो? नो no, तो इसलिए ये फॉल्स आएगा। हम उसको कैसे पता लगाएँगे हॉट है या कोल्ड है? बाय टच करके है ना? स्मेल करके नहीं हम पता लगा सकते हम उसको टच करके पता लगा सकते हैं तो इसलिए ये आपका फॉल्स है। We get the feeling of pain when we are injured हमें फीलिंग ऑफ़ पेन हमें पेन होता है जब हमें इंजर जब हम इंजर्ड होते हैं। इंजर्ड मतलब जब हमें चोट लगती है। सबको पता है जब हमें चोट लगती है तो हमें दर्द होती है है ना? हम फील करते हैं पेन को तो इसलिए ये ट्रू है।
We can find out whether the colour of leaf by just touching it. अब एक लीफ है या कोई भी ऑब्जेक्ट है, आपको उसका कलर बताना है। सपोज अगर ये मेरे पेन की कैप है, अब मुझे इसका कलर बताना है, तो मैं इसको टच करके बताऊंगी, स्मेल करके बताऊंगी या सी करके बताऊंगी? हम देख के ही तो बताएंगे ना इसका पेन का कलर कैसा है, पेन के कैप की कलर कैसी है, रेड। तो आप ये देख के बताएंगे, ना कि इसको टच करके। अब यहाँ पे लिखा हुआ है कि आप टच करके बताओगे, तो इसलिए ये क्या आएगा, फॉल्स। क्लियर हो गया बेटा? नेक्स्ट आता है फिर tick the correct options. We feel through our, अब हमें फील किसके थ्रू करते हैं हम? नोज के थ्रू, स्किन के थ्रू, आईज के थ्रू या ईयर्स के थ्रू? किसके थ्रू फील करते हैं हम? अपनी स्किन के थ्रू। क्लियर है? वी शुड टेक बाथ, हमें बाथ डेली करना चाहिए, वीकली करना चाहिए, फोर्टनाइटली या मंथली? बताइए, पंद्रह दिन में नहाना चाहिए या महीने में नहाना चाहिए? आप बताओ, आप कैसे नहाते हो? आप भी डेली नहाते हो ना, है ना? We should take bath daily, क्योंकि हमें अपनी बॉडी को क्लीन रखना है। हमें उसको डेली क्लीन रखेंगे, डेली उसको नीट एंड क्लीन रखेंगे, तभी हमारी बॉडी जो है वो हेल्दी रहेगी। तो इसलिए we should take bath daily. It is not a sense organ. अब मैंने अभी आपको फाइव सेंस ऑर्गन्स बताए थे, कौन कौन से बताए? Eyes, nose, ear, tongue, skin, है ना? दोबारा बता देती हूँ मैं आपको कौन कौन से मैंने बताया आपको। Eyes, nose, tongue, ear and skin. तो ये फाइव सेंस ऑर्गन। अब इसने इस क्वेश्चन में बोला है लास्ट में कि इनमें से कौन सा सेंस ऑर्गन नहीं है, not a sense organ. Nose तो हमारा सेंस ऑर्गन है, ईयर भी सेंस ऑर्गन है और स्किन भी सेंस ऑर्गन है। तो सेंस ऑर्गन कौन सा नहीं है हमारा? Stomach. Stomach is not our sense organ, ये सेंस ऑर्गन नहीं है, तो इसलिए हमें इस पे क्लिक करना है क्योंकि इसने बोला है सेंस ऑर्गन नहीं है। क्लियर हो गया बेटा? तो ये होगी आपकी बैक एक्सरसाइज। ओके, अब आपको इसको लर्न करना है आज अच्छी तरीके से, आपको इसको लर्न करेंगे और लर्न करने के बाद फिर आपका जो गूगल फॉर्म पे टेस्ट आएगा आपको वो प्रैक्टिस करना है। Clear my dear kids? Okay, अगर फिर भी किसी बच्चे को कोई डाउट है you can ask me, you can call me any time. Okay बेटा, बाय बाय, थैंक यू।